नमस्कार, मैं कुसुम प्रसाद आप सभी दर्शकों का और सभी प्यारे विद्यार्थियों का अभिवादन करती हूँ। और आप सभी देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर पाँच और साथ ही हमारा YouTube channel N C E R T official पर भी आप लाइव देख पा रहे हैं। हमारा लाइव इंटरैक्टिव सत्र है teaching learning intervention for inclusive classrooms, जिसमें हम बात करते हैं समावेशी शिक्षा की, ताकि सभी बच्चे एक ही प्लेटफॉर्म के ज़रिए समझें, पढ़ें और जानें। आप सभी अपने टेलीविज़न स्क्रीन्स पर देख पा रहे हैं हमारे साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर, इनका नाम है मिस्टर अनिकेत पांडा। ये पूरे सत्र को साइन लैंग्वेज के माध्यम से समझाएंगे। तो स्टूडेंट्स, आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का हम पुनः स्वागत करते हैं। हम बताना चाहेंगे कि जो हमारा आज का ये सत्र है वो कक्षा पाँच के विद्यार्थियों के लिए हिंदी का लेकर आए हैं। और आज हम हिंदी के अंतर्गत क्या पाठ समझने वाले हैं, जानने वाले हैं, वो भी हम बताते हैं। आज हम समझेंगे पाठ सात, Dakiye ki Kahani। तो बच्चों, क्या आप डाकिए से परिचित हैं? क्या आपको पता है कि डाकिया कौन होता है, उसका काम क्या है? क्या आपने डाकिए को देखा है और डाकिए की क्या कहानी है? ये सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस सत्र में मिलेंगे हमारी एक्सपर्ट के द्वारा। तो आज हम आपको मिलवा देते हैं हमारी एक्सपर्ट से। मैम आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं। मैम का नाम है miss Vandana Gupta ma'am. Ma'am, आपका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार।
नमस्कार।
मैम है प्रैक्टिसिंग आर्ट एडुकेटर। तो मैम बताएंगी आपको इस पाठ के बारे में विस्तार से, लेकिन उससे पहले हम बताना चाहेंगे हमारे विभिन्न माध्यम कौन-कौन से हैं, किस तरह से आप इसमें जुड़ सकते हैं और अपनी प्रतिक्रियाएं, अपने सुझाव हम तक पहुंचा सकते हैं। आप नोट कीजिए, आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ पर आप कॉल कर सकते हैं। और यदि आप हमें ईमेल के माध्यम से संपर्क करना चाहते हैं, आपके सुझाव हैं, प्रतिक्रियाएं हैं, तो आप इस मेल पर आप मेल कर दीजिए। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class five at the rate C I E T dot N I C dot I N. एक और ज़रिया, एक और माध्यम हम तक पहुंचने का, वो है हमारा YouTube channel N C E R T official. तो ये थे विभिन्न माध्यम, विभिन्न तरीके एन सी ई आर टी से जुड़ने के, अपने सुझाव भेजने के।
और इस सत्र को शुरू करने से पहले हम साझा करना चाहते हैं जी ट्वेंटी से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण बात, जानकारी। We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. आइए आगाज करते हैं, शुरुआत करते हैं इस सत्र का Teaching Learning Intervention for Inclusive Classroom जिसका नाम है, और समावेशी शिक्षा पर हम जोर देते हैं। और हम रुख करते हैं सीधे मैम की तरफ, हमारी आज की एक्सपर्ट वंदना मैम की तरफ। आ, मैम, डाकिए की कहानी तो हम आ, बच्चे शायद जानते भी होंगे, नहीं भी जानते होंगे, तो हम किस तरह से हम परिचित करा सकते हैं डाकिया कौन होता है?
जी।
जी।
देखिए बच्चों, डाकिया कौन होता है, अगर आप नहीं आपने कभी देखा तो मैं सबसे पहले आपको डाकिया दिखाती हूँ कि वो दिखता कैसे है। तो मेरे पास है इस तरह से ये एक डाकिया, ठीक है,
जी, आप सभी अपने टेलीविज़न स्क्रीन्स पर देख पा रहे हैं डाकिया।
और ये उनके साथ देखो बच्चे, जो आप बच्चे हो ना, उनकी तरह सोनू और गुड्डू ये भी डाकिए को पहचानते हैं। तो डाकिया कौन होता है? जो कि खाकी वर्दी पहनता है, उनके पास एक टोपी होती है और एक थैला होता है और साथ में ढेर सारे पत्र भी होते हैं। एक पत्र हाथ में दिख रहा है और बहुत सारे पत्र इनके थैले में हैं। और आप कुछ और चीजों को भी पहचानते हैं, वो हैं हमारे पास जैसे ये एक लेटर बॉक्स जिसको पोस्ट बॉक्स भी बोलते हैं। इसके अंदर आप देख रहे हैं पत्र डालने की जगह, यहाँ पर हम पत्र डालते हैं और यहाँ से हम पत्रों को जो डाकिया होता है वो निकालता है। तो इस तरीके से हम, ये है हमारा लेटर बॉक्स।
हम्म।
तो ये चीजें होती हैं जब बच्चे पहचानते हैं कि किसको हम डाकिया कहते हैं।
जी। हम्म।
तो आज की कहानी हम एक डाकिए की सुनाएँगे, तो वो डाकिया कौन है तो उसके बारे में हम जानते हैं, ठीक है।
जी। जी। मैम, अ, जो डाकिए की कहानी हम सुनने वाले हैं, तो मैम डाकिए का शुभ नाम क्या था, उनके परिवार के बारे में बताइए मैम।
देखिए, जो डाकिया था वो सबसे पहले जो हमारे डाकिया हैं उनका शुभ नाम है कंवर सिंह। वो हिमाचल प्रदेश के नेरवा गांव के रहने वाले हैं और उनकी जो उम्र है वो 45 साल है। तो ये चीज जो हमें ये कहानी है उनकी ये किसके द्वारा सुनाई जा रही है? उनके खुद के द्वारा सुनाई जा रही है। और ये कहानी कौन सुन रहे हैं? वो चीज सुन रहे हैं हमारी जो एंकर है, उनके साथ जो बात कर रही हैं, एक भेंट वार्ता है, वो कर रही हैं प्रतिमा शर्मा जी। तो जैसे अब हम बात करेंगे कि उनका परिवार में कौन कौन है, उनके परिवार में तीन लड़कियां हैं और एक लड़का। तीनों बच्चे, लड़कियां भी पढ़ रही हैं और लड़का भी पढ़ रहा है। जो दो लड़कियों की उनकी शादी हो चुकी है और जो एक लड़का है और एक लड़की अभी पढ़ाई कर रहे हैं और वो आसपास के जो उनके घर के पाँच किलोमीटर दूर स्कूल है उसके अंदर पढ़ने जाते हैं और उनकी दो लड़कियों की शादी हो चुकी है। तो ये है उनका एक छोटा सा परिवार।
जी। जी।
लेकिन एक दुखद घटना हुई थी उनके साथ। उनका एक लड़का और भी था, लेकिन वो घास काटते हुए ढलान से नीचे गिरा और उसकी मृत्यु हो गई। तो इस तरीके से अब उनके परिवार में तीन लड़कियां और एक लड़का है और ये है उनका एक छोटा सा परिवार।
जी, तो अब हम सभी परिचित हो गए हैं कुंवर सिंह के परिवार के बारे में हम जान रहे हैं। तो मैम ये जी।
तो हम क्या पहले कुंवर सिंह जी उनको दिखाएं कि वो कैसे दिखते हैं?
जी। बिल्कुल मैम।
तो हम उसके लिए सबसे पहली स्लाइड उनको दिखाते हैं कि कुंवर सिंह जी, देखिए आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, Dakiye ki Kahani कंवर सिंह की जुबानी। तो जो ये कंवर सिंह जी दिख रहे हैं ना, ये इनकी कहानी है और आज हम इनके माध्यम से पूरी कहानी आपको सुनाएंगे कि उनके साथ क्या-क्या हुआ। वो सबसे पहले क्या थे?
हम्म।
वो सबसे पहले एक ग्रामीण डाक सेवक थे, फिर वो पैकर हुए।
जी।
तो जो काम ग्रामीण डाक सेवक का होता है उससे कुछ और काम बढ़ जाता है, वो पैकर का हो जाता है। तो ये है उनके बारे में एक बात।
जी मैम, अभी आपने जिक्र किया कि ये अ, डाक सेवक थे, तो मैम डाक सेवक से क्या तात्पर्य है और डाक सेवक को क्या-क्या काम करना होता है?
जी, डाक सेवक को जैसे बहुत सारे काम हैं, उनको पेंशन बांटनी होती है, उन्हें चिट्ठियां घर घर बांटनी होती हैं, बिल बांटने होते हैं, और क्या करना होता है साथ में उनको रजिस्ट्री जैसे मनी ऑर्डर्स होते हैं वो घर घर जाके देने होते हैं। और ये सब काम पैकर्स भी करते हैं और ग्रामीण डाक सेवक भी करते हैं।
जी मैम। मैम अ, सूचना और संदेश देने के लिए अब कौन-कौन से तरीके आ गए हैं? पहले तो सिर्फ यही होते थे, पोस्ट कार्ड और डाक होता था, चिट्ठियाँ होती थीं।
जी जी जी।
जी।
देखिए बच्चों, अभी सबसे पहले टाइम पर हमारे पास सिर्फ दो ही चीजें होती थी कि हम अपने संदेश दूसरों तक पहुंचाने के लिए अपने पास एक पोस्ट कार्ड से भेजते थे। लेकिन अब हमारे पास क्या-क्या सुविधा आ गई है? हमारे पास ईमेल है, फोन है और मनी ऑर्डर। अब हमें मनी ऑर्डर करने के लिए नहीं जाना पड़ता, हम क्या करते हैं, हम अपनी चीजों को पेटीएम या गूगल पे इस तरीके से भी काम करते हैं। तो डाक सेवक जो काम करते थे वो काम अभी भी करना पड़ता है उनको, क्योंकि गांवों में अभी ये सुविधा नहीं है, वहां उनको ये सारे कामों के लिए खुद जाना पड़ता है। लेकिन ये सारी सुविधाएं जो हैं वो सिर्फ शहरों में हैं। तो डाक सेवक का अभी भी गांवों में बहुत सम्मान होता है, तो इनको जगह-जगह जाना पड़ता है। आप देखिए, मैं आपको उसके लिए ना एक चार्ट दिखाती हूँ, उस चार्ट को आप समझिए कि हम कैसे उसको समझेंगे। ये है हमारा चार्ट। अब इस चार्ट को समझने के लिए आप सबसे पहले देख पा रहे हैं, अगर स्क्रीन के अंदर एक भारत पूरा जो बड़ा हमारा दिख रहा है पूरा भारत, इसमें कितनी सारी चीजें अलग-अलग तरीके की, जैसे हमारा फेसबुक जो हमारे आजकल के साधन है काम करने के, फेसबुक है, मोबाइल है, हमारा इंटरनेट है, और हमारे अलग-अलग तरीके की चीजें हैं जिसके माध्यम से हम अपने संदेश भेजते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन ये पूरे भारत के अंदर हम अलग-अलग इन माध्यमों से भेजते हैं। लेकिन पहले हम किससे भेजते थे? सिर्फ इस पोस्ट कार्ड के माध्यम से देश के एक कोने से दूसरे कोने तक हम ये सब चीजें भेज पाते थे।
जी। जी, बिल्कुल, बहुत ही सुंदर आपने ये अ, दिखाया कि कितने अच्छे से भारत के किना इर्द-गिर्द हमें बताया कि किस तरह से आज के टाइम पे संदेश भेजे जाते हैं और कैसे पहले हम संदेश भेजते थे।
जी
मैम, ऐसा माना जाता है कि जो भारत की डाक सेवा है, वो दुनिया की सबसे बड़ी डाक सेवा है।
बिल्कुल।
जी।
देखिए, जो भारत की, अभी मैंने आपको नक्शा दिखाया था ना भारत का, एक बार हम उसको फिर से देखेंगे कि भारत का जो ये नक्शा है, देश का एक कोने से दूसरे कोने तक, ये पूरी बड़ी, हमारी सबसे बड़ी डाक सेवा तो है ही, लेकिन दूसरी चीज क्या है, ये सबसे सस्ती भी है बच्चों, क्योंकि सिर्फ 50 पैसे का पोस्ट कार्ड, जो ये पोस्ट कार्ड है ये सिर्फ 50 पैसे का है, है ना। 50 पैसा आपने देखा, और ये देखो 5 रुपए में जो हम 50 पैसे के अंदर इस तरीके का कार्ड, पोस्ट कार्ड बोलते हैं इसे, और ऐसे ही 5 रुपए के अंदर, ये मेरे हाथ में 5 रुपए का सिक्का है, तो 5 रुपए हम ऐसे तो नहीं भेज सकते ना कहीं भी। अगर हमें मनी ऑर्डर करना है तो हम उसके लिए मनी ऑर्डर करते हैं, और 5 रुपए का हम एक इनलैंड लिफाफा खरीदते हैं, और वो दूर तक आपके संदेश लेकर देश के कोने से कोने तक वो आपको पहुंचाता है। आपके, आपका जो मैसेज होता है, जो संदेश होता है, वो दूर दूर तक इसके माध्यम से हम पहुंचाते हैं। तो आप देख रहे हो बच्चों कि हमने इस पूरे भारत के नक्शे को एक बनाया है, आप इसको महसूस भी कर सकते हैं। और जो हम कहानी सुना रहे हैं कंवर सिंह जी की, वो कहाँ के रहने वाले हैं? शिमला के।
जी।
तो शिमला कहाँ है हमारे भारत के नक्शे में? यहाँ।
हम्म।
तो शिमला की मॉल रोड पर जो जनरल पोस्ट ऑफिस था, वहां पर कंवर सिंह जी इस काम को करते थे। पहले वो ग्रामीण डाक सेवक थे और अब वो पैकर हैं।
जी, तो मैम पहले जो डाकिए की नौकरी होती थी आ, किस तरह की होती थी? क्या डाकिए के जो नौकरी होती थी उसमें क्या उन्हें मज़ा आता था या कुछ बहुत ही ज़्यादा कष्टदायक होती थी? मैम किस तरह से होती थी, हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स भी जानना चाहते हैं।
जी देखो बच्चों, जो डाकिया थे ना कंवर सिंह जी, उनको अपनी नौकरी तो बहुत पसंद थी।
हम्म।
क्यों पसंद थी? क्योंकि जब वो चिट्ठी संदेश लेकर या मनी ऑर्डर लेकर गांव में पहुंचते थे ना और उसको पढ़कर सुनाते थे, या जो पैसे होते थे पेंशन के या उनके और चीजों के कि भाई कोई बाहर है और अपने पैसे गुजारे के लिए गांव भिजवा रहा है, तो जब वो लोग देखते थे ना तो उनके चेहरों को देखकर ही कंवर सिंह जी का चेहरा खिल जाता था। तो उन्हें लगता था अरे कि मैं कितना अच्छा काम कर रहा हूँ और सबकी मदद कर पा रहा हूँ इस चक्कर में। तो उन्हें अपनी जॉब बहुत पसंद थी। और गांवों में पता है बच्चों, जब जो हिमाचल के अंदर जो पेंशन होती है वो हर छह महीने में बुजुर्गों को दी जाती है। तो छह महीने तक हर एक बुजुर्ग कंवर सिंह जैसे डाकियों का बहुत इंतजार करते हैं कि वो कब आएंगे, कब हमारे लिए खुशियां आएंगी। तो उनको इसलिए अपनी पेन, अपनी जो नौकरी है, जिस तरीके की वो ड्यूटी निभाते हैं, उन्हें बहुत अच्छा लगता है। इसलिए वो कहते हैं कि भाई मुझे तो ना अपनी ये नौकरी बहुत मजेदार लगती है।
जी, तो मतलब कंवर सिंह जी को बहुत मज़ेदार लगती थी अपनी नौकरी, क्योंकि वो लोगों के चेहरे पे खुशियां लाते थे मैम, और सभी भावनाओं से मतलब रूबरू होते थे, तरह-तरह की भावनाएं होती होंगी लोगों की।
हम्म।
जी।
क्योंकि देखिए बच्चों, जब आप बचपन में रिजल्ट आता था ना, वो किसी का रिजल्ट ला रहे हैं, किसी का किसी को नौकरी मिल रही है, उसका नियुक्ति पत्र ला रहे हैं, वो रजिस्ट्री होती है और उसका नियुक्ति पत्र की उसको देते हैं कि तुम्हारी नौकरी लग गई।
हम्म।
अगर ये खुशी हम किसी को देखें कि हमारी नौकरी लग गई तो वो कितना खुश होगा, और वो हो सकता है कि उनको मीठा भी खिलाए, है ना, उनको गले से भी लगाए। तो ये सब जो वो फील करते थे कंवर सिंह जी, और ऐसे ही उनके जैसे डाकिए, तो उन्हें बड़ा अच्छा लगता था कि हम किसी की खुशी में उस समय उनके साथ शामिल हैं।
हम्म। जी मैम, बहुत बढ़िया, हमें इतनी अच्छी जानकारी मिल रही है कंवर सिंह जी के बारे में। मैम एक प्रश्न और आता है कि क्या कंवर सिंह जी शुरू से ही इस इसी पोस्ट ऑफिस में काम करते थे क्या?
नहीं, सबसे पहले जो हमने अभी जैसे कहानी में बताया कि अभी वो कहाँ काम कर रहे हैं, अभी वो कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले के और उसमें मॉल रोड स्थित जो पोस्ट ऑफिस है वहां काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन उससे पहले वो करते थे हमारे लाहौल स्पीति जो एक जिला है वहां के किब्बर गांव में तीन साल उन्होंने काम करा। उसके बाद वहीं के एक जिला है कांजा, वहां उन्होंने पांच साल काम करा।
और उसके बाद एक और जिला है, उसको बोलते हैं किन्नौर, जो कि बहुत ठंडा इलाका है, वहाँ उन्होंने भी पाँच साल काम करा। लेकिन बच्चों, इन सब कामों में वो कैसे काम करते थे? क्योंकि वहाँ तो कहीं भी ना बस नहीं थी, ना टेलीफोन था, तो वो खुद उनको पैदल ही दूर दूर तक जाना होता था।
हम्म।
और इस तरीके से वो अपनी सारी मुश्किलों को देखते हुए भी, लेकिन उनके मन में बिल्कुल भी थकान नहीं आती थी। उनको लगता था कि भाई कोई बात नहीं, मुझे तो ये सेवा है और मुझे ये करनी ही करनी है।
हम्म। जी मैम, अभी आपने बताया कि कंवर सिंह जी पहाड़ी इलाके में रहते थे और किन्नौर का जिक्र किया, तो मैम यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा ठंड भी होती है और पहाड़ी इलाके की वजह से घर घर चिट्ठियाँ पहुँचाना तो बड़ा मुश्किल का काम होता होगा मैम।
हम्म। बिल्कुल।
जी।
देखिए, जो कंवर सिंह जी हैं, अभी जैसे वो पहाड़ी इलाके में रहते हैं और पहाड़ी इलाकों में कई बार जैसे किन्नौर और लाहौल स्पीति जो मुख्य है ना, यहाँ पे बहुत ठंड पड़ती है।
हम्म। हम्म।
आपको पता है बच्चों, यहाँ तो कभी-कभी अप्रैल के महीने में भी ठंड पड़ जाती है। और जब ठंड पड़ती है और जो उनकी ड्यूटी थी वो सुबह छः बजे शुरू हो जाती थी। वो सुबह छः बजे की जो बसें होती हैं ना, वो बसें सिर्फ मुख्यालयों के पास पास ही चलती हैं, गाँव में तो जाती नहीं, लेकिन अपने मुख्यालय से उस गांव के मोड़ तक पहुंचाने के लिए बस मिलती थी।
हम्म।
तो वो सुबह छः बजे अपने साथ एक बोरा जिसके अंदर बहुत सारी चिट्ठियां या पार्सल्स होते थे, वो लेकर गांव जाते थे और वहां से सारे बांट कर शाम को आठ बजे घर वापस आते थे। तो आप देखो कितनी लंबी ड्यूटी, कितना सर्द मौसम, और इस तरीके से जो गांव है वो भी कोई आसपास नहीं है।
हम्म।
एक गांव कम से कम पांच किलोमीटर, छह किलोमीटर, इतनी इतनी दूरी पर हजारों गांव बसे हुए हैं हिमाचल प्रदेश में, है ना।
जी।
और जो आपको लगता है कि कंवर सिंह जी को कितना पैदल चलना होता होगा, आप सोच सकते हो बच्चों कितना पैदल चलना होता होगा।
हम्म। बिल्कुल मैम, बहुत ज़्यादा चलना पड़ता होगा। मतलब इससे तो पता लगता है कि हमें कि कितने मेहनती, कितने परिश्रमी कंवर सिंह जी थे और मतलब संयम भी बहुत ज़्यादा था इनमें।
हाँ, तो उनको कभी-कभी 26-26 किलोमीटर तक दूर पैदल चलना होता था।
जी।
और ठंड से अपने आप को बचाने के लिए बच्चों उन्हें गर्म कपड़े तो पहनने ही हैं, लेकिन उनको सबसे ज्यादा किसको बचाना है? अपने पैरों को, क्योंकि जब बर्फ पड़ती है तो पैरों में ही सबसे ज्यादा गलने का डर रहता है ना, क्योंकि अगर पैर गल गए मतलब पैरों के अंदर गैंग्रीन हो सकता है, उनको स्नो बाइट हो सकता है। जो इस तरीके की परेशानियां होंगी तो फिर वो डाक बांटने कैसे जाएंगे। तो उन्हें इन सब चीजों का भी मुकाबला करते हुए बहुत संयम के साथ घर घर तक रोज चिट्ठियां बांटने जाना होता था। सुबह छः बजे की ड्यूटी और आठ बजे तक, इस तरह उन्होंने खूब मेहनत करी और अपना समय धीरे धीरे पहले वो डाक, ग्रामीण डाक सेवक थे और फिर वो पैकर बने। तो पैकर में आप समझ रहे हो ना, जैसे आजकल क्या होते हैं पैकर, आप समझते हो? पैकर में या डाकिया जो हम लोग इस कहानी के बारे में सुन पा रहे हैं, आज पहले के टाइम पर तो ऐसा होता था और अभी भी गांवों में होता है, लेकिन जो शहरों के अंदर है बच्चों, वहां पर अब ये सेवा कौन दे रहे हैं? कुरियर सेवा। आप देखते हो आपके घरों में कभी कभी कुछ सामान आता है तो वो उनको, उन्होंने कोई ड्रेस नहीं पहनी होती, खाकी वर्दी नहीं पहनी, लेकिन वो हमारे लिए कोई पार्सल लाते हैं, कभी हमारे लिए कुछ खाने का सामान लाते हैं, कभी हमने कुछ अपने लिए सजाने का, बनाने का या किसी को देने के लिए गिफ्ट मंगाया है, वो भी हम बाजार से मंगाते हैं। तो वो चीज़ जो पार्सल बनकर आता है वो हमारे घर तक होता है, उसको हम कुरियर सेवा कहते हैं। तो आजकल के ज़माने में तो इन सब चीज़ों की सुविधा है, लेकिन उस समय इन सब चीज़ों की बिल्कुल भी सुविधा नहीं थी। तो पहाड़ी इलाकों पर रहते हुए अगर ये सुविधा अभी भी दी जा रही है तो आप सोचिए कि वहाँ कंवर सिंह जैसे डाकिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, और कंवर सिंह जी ने तो इतनी मेहनत करी ही है, ठीक है ना
जी जी मैम, कंवर सिंह जी के बारे में बहुत ही रोचक बातें हमें पता लग रही हैं, बहुत ही मेहनती हैं ये। और मैम डाकिए के रूप में वो अपने लोगों के डाक ले जाते हैं।
जी।
तो मैम काफ़ी अलग अलग लोगों से बात करते होंगे, तो क्या इनके जीवन में कोई विशेष बात हुई थी, कोई घटना जो आप हमसे साझा करना चाहेंगे हमारे स्टूडेंट से?
हाँ, देखो बच्चों, सबसे पहले ना ये कुंवर सिंह जी ग्रामीण डाक सेवक थे, फिर पैकर। इन्होंने एक इम्तिहान पास करा तो तब बने ये डाकिए। क्योंकि जैसे जब आप लोग आगे बढ़ने के लिए एक पेपर देते हो ना, हर क्लास में आगे जाने के लिए एग्जाम देते हो, ऐसे ही कुंवर सिंह जी ने भी डाकिया बनने के लिए एक एग्जाम दिया, एक इम्तिहान दिया और फिर वो पैकर से डाकिए बने। तो पैकर को भी सारे वही काम करने हैं डाकिए में, और हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना कि हमें ये काम जरूर करना है, वो भी बढ़ जाता है। तो कुंवर सिंह जी के साथ एक बड़ी ही अलग तरीके से घटना हुई और फिर उन्हें क्या मिला, उसमें समय की बात है कि जब 1998, 1998 सर्दियों के दिन थे और उसमें उसमें 29 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, 29 जनवरी को एक दिन उनको एक जो ड्यूटी थी उनकी क्या थी कि उन्हें जो उनका रेस्ट हाउस था और जो उनका पोस्ट ऑफिस था उसकी चौकीदारी उनको रात को मिलती थी करने के लिए। एक बार वो सब रात को सो रहे थे, रात को ठंड का समय, साढ़े दस बज रहे हैं, तो किसी लोगों ने आकर दरवाजा खटखटाया। अब सब सो रहे हैं तो कुंवर कंवर सिंह जी ने क्या करा कि भाई दरवाजा खोला।
हम्म।
पूछा पहले तो भाई कौन? अब उन्होंने बताया कि भाई हमें ना आपसे मिलना है। अब उन्होंने दरवाजा खोल दिया, लेकिन बच्चों दरवाजा जैसे ही खोला तो अंदर चार पांच लोग आ गए और उनके ऊपर उन्होंने हमला कर दिया।
अच्छा। हम्म।
वो उनको मारने लगे, चीजों की तोड़फोड़ करने लगे। अब पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस में कितने लोगों की दूर दूर से आई हुई चिट्ठियां होती हैं, उनको संभालना था। तो वो सबको मना कर रहे हैं, चिल्ला रहे हैं कि देखो यहाँ पर क्या हो रहा है।
हम्म।
लेकिन वो जो लोग थे वो उनको खूब मार रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपनी जान की परवाह ना करते हुए खूब हिम्मत से उनके साथ लड़े। लेकिन जब वो बहुत देर तक चिल्लाते रहे, उनको भगाते रहे, लेकिन आखिरकार जो लोग आए थे उन्होंने उनके सर पर जोर से मारा, तब वो बेहोश हो गए। लेकिन वो इतना चिल्लाए थे तो उनकी आवाज सुन के जो आसपास लोग सो रहे थे सब आए। जब उनकी आंख खुली, अब वो तो बेहोश हो गए।
हम्म। जी।
अब उनकी जब आंख खुली, पता है कहाँ खुली? जो इंदिरा गांधी हॉस्पिटल है वहां का मेडिकल हॉस्पिटल, उसके अंदर खुली।
हम्म। जी। हम्म।
अब उन्होंने देखा कि भाई मेरे सर में तो बहुत तेज, मतलब उन्हें महसूस हुआ कि मेरे सर में तो बहुत दर्द हो रहा है।
हम्म।
और तब उनको बताया, वहां बाई चांस उस समय और कौन था, उनका एक बेटा भी था।
हम्म।
जो उनका एक बेटा उनके साथ रहता था, सत्रह साल का बेटा था।
जी।
उसने अपने और साथियों के साथ, गांव वालों के साथ, लोगों के साथ उनको हॉस्पिटल पहुंचाया। और जब उन्हें इस सब के बारे में बताया कि भाई आपने अपनी जान की परवाह ना करते हुए आपने सबको, सब चीजों को संभाला, तो इस बात से ना जो वहां की सरकार थी वो बहुत खुश हुई।
हम्म। हम्म।
और पता है उनको क्या अवार्ड मिला, क्या इनाम दिया सरकार ने?
हम्म। जी।
उनको बेस्ट पोस्टमैन का अवार्ड दिया। जो कंवर सिंह जी थे उनको 2004 में बेस्ट पोस्टमैन के अवार्ड से नवाजा गया।
अरे वाह! जी।
और उसमें उनको पता है इनाम क्या मिला? उनको मिला पांच सौ रुपये और साथ में एक प्रशस्ति पत्र।
जी। जी।
तो बच्चों, लेकिन इन सब के साथ इनको इनाम तो मिला, लेकिन इन सब चीजों में उनके जब चोट लगी थी ना, तो वो जो चोट उनकी एक आंख पर भी लगी और इस चक्कर में उनकी एक आंख से उनको दिखना बंद हो गया।
हम्म। बंद हो गया।
लेकिन आपने देखा बच्चों, तब से अब तक भी वो ये काम सब कर रहे हैं और अपनी जान की परवाह ना करते हुए उन्होंने बहुत बहादुरी से रेस्ट हाउस और जो चौक आपका पोस्ट ऑफिस था उस सब की देखभाल करी।
हम्म।
तो कंवर सिंह जी की ये जो कहानी थी पूरी, ये बच्चों को बहुत प्रेरित करती है कि भाई हमें कोई भी नौकरी करें लेकिन हिम्मत, कहते हैं ना कि हमें हिम्मत नहीं छोड़नी है।
हम्म।
और वो चाहे वो हमारा सादा इलाका हो ठंडा इलाका हो, पहाड़ी इलाका हो, मैदानी इलाका हो, हम किसी भी इलाके में किसी भी तरीके से काम करेंगे तो हम धीरे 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 करके आगे बढ़ते जाएंगे।
हम्म।
हमें उनकी कहानी सुनने से इतनी इस तरीके की हिम्मत मिलती है।
बिल्कुल मैम, अ, कंवर सिंह जी की कहानी तो बहुत ही प्रेरणादायक है। वो परिश्रमी तो थे ही, बहादुर भी बहुत थे मैम। मैम अब हम अपने कीवर्ड्स देख लेते हैं, मुख्य शब्दों की तरफ बढ़ते हैं और स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को बताते हैं और साथ ही हम होमवर्क भी देंगे।
जी जी जी।
जी।
तो हम सबसे पहले हमारा जो कुछ चीजें इसमें से देखते हैं बच्चों, इसमें सबसे पहले है हमारा गृह कार्य।
हम्म। जी।
अब गृह कार्य में हमने जो लिखा है जीपीओ का मतलब क्या होता है, तो बच्चों मैंने सबसे पहले बताया था कि इसका फुल फॉर्म आपको बतानी है कि जीपीओ का पूरा मतलब क्या होता है। अगर आप भूल गए हैं तो मैं एक बार फिर बता देती हूँ। उसका मतलब है जनरल पोस्ट ऑफिस। जो हमारे कंवर सिंह जी कहाँ काम करते थे? शिमला के जनरल पोस्ट ऑफिस, जो वहाँ का माल रोड है, वहाँ पर काम करते थे। तो ये हमारा गृह कार्य है, इसको आपने एक बार दोबारा से देखना है और सुनना है।
जी। जी। जी बिल्कुल, और संशोधित गृह कार्य भी बता देते हैं हम।
दूसरा हमारा जो इसका संबंधित गृह कार्य है कि डाक खाने में अब किस-किस तरीके के कार्य होते हैं, वो हमने आपको कुछ चीजें बताई हैं। आप अपने आसपास देखिए कि आपके डाकखाने में अभी किस-किस तरीके के और कार्य हो रहे हैं, ठीक है। और अब हम देखते हैं बच्चों, इसके जो हमने पाठ पढ़ा उसके कुछ मुख्य शब्द।
जी, मुख्य शब्द हैं ग्रामीण डाक सेवक, पैकर, पोस्ट कार्ड।
जी।
और हम बताते हैं कि आपको ये सारे होमवर्क और जो संशोधित गृह कार्य है वो आपने करके कहाँ भेजना है, मतलब उसके बारे में विस्तार से आप जानकारी देंगे और उसे कहाँ भेजेंगे, किस प्रारूप में। आप अपना नाम लिखेंगे, कक्षा लिखेंगे, विद्यालय का नाम लिखेंगे, शिक्षक का नाम लिखेंगे, विशेषज्ञ का नाम लिखेंगे। आज की विशेषज्ञ हैं, आज की एक्सपर्ट हैं वंदना मैम, और आज के सत्र की तारीख लिखेंगे, फोटोग्राफ लगाएंगे और हमें, हमें, अ, ईमेल करेंगे। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class five at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। तो हमें इंतज़ार रहेगा आपके इस तमाम गृह कार्य का। तो, अ, मैम बहुत मज़ेदार थी ये पूरी कहानी। तो हम देख रहे हैं मैम आपके पास कुछ और भी है हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को सम दिखाने के लिए मैम।
हाँ, जिससे बच्चों हमने अभी कहानी तो पूरी करी, हम ये कुछ चीजें दिखा रहे हैं कि हमारे जो पोस्ट कार्ड हमने दिखाए आपको, पोस्ट कार्ड हमारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के, बहुत सारे तरीके के हैं। ये हमारा एक तरीके का और भी ग्रीटिंग पोस्ट कार्ड है। अब देखते हो दिवाली के समय हम इस तरीके के पोस्ट कार्ड छपवाते हैं या खरीदते हैं और फिर उनके अंदर कोई भी संदेश देकर, आप देखिए इसमें जैसे ये आया हुआ है, इसमें रसीदी टिकट लगी हुई है और जहां जिसको भेजा गया है उनका नाम और जिन्होंने भेजा है उनका नाम और एक संदेश।
जी। हम्म।
तो ये सब चीजें ऐसे अलग-अलग, अगर हम इसको भारत में भेज रहे हैं तो उसका हमने खर्चा बताया वो है हमारा सिर्फ पचास पैसे। लेकिन अगर ये किसी और दूर दराज देश से आ रहा है तो वहां से भी हमारे पास आएंगे, वहां की अपनी रसीदी टिकट लगी है और वो हमारे पास तक पहुंचेगा, उसका जो खर्चा है वो वहां के पोस्ट ऑफिस मास्टर्स आपको बताएंगे। तो ये सब इस तरीके के जो लिफाफे हैं ये अब फिलहाल हमारे प्रचलन में नहीं है, है ना।
जी। जी।
लेकिन अब प्रचलन में क्या-क्या चीजें हैं जिसके द्वारा हम अपनी चीजें दूसरे तक पहुंचाते हैं, बताते हैं, उस दूर संचार के जो माध्यम हैं उसके लिए हमने आपको वो चीज दिखाई, हमने एक पूरा एक कार्ड चार्ट दिखाया, हम उसको दोबारा भी दिखा सकते हैं। वो हमारा चार्ट हम एक बार दोबारा दिखा देते हैं। वो चार्ट है हमारा कि हमारा एक चार्ट हम इसको दोबारा दिखा रहे हैं। क्या हम इसको दोबारा दिखा सकते हैं?
जी।
एक बार हम इस कार्ड को दोबारा दिखाना चाहेंगे कि इसमें बहुत सारी चीजें जो हमने इस पूरे भारत के अंदर हम, आप देखो कि एक छोटा सा किसान भी है ना, वो भी इन सब साधनों को इस्तेमाल करके अपने आमदनी कर सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
जैसे आप देखते हो कि हम सीढ़ी दर सीढ़ी वाईफाई और जो लोग हैं वो धीरे-धीरे इस तरीके से तरक्की करते जा रहे हैं।
हम्म।
तो ये हमारे नए-नए दूर संचार के जो साधन हैं, हम इनके द्वारा भी अपने संदेशों को और अपने कार्यों को कर सकते हैं।
जी मैम, बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर जो ये चार्ट पे आपने जो सारी चीज़ें एक ही जगह प्रदर्शित करी हैं, वो इस Dakiye ki Kahani को हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स भी इस तरह से बना सकते हैं, उनकी टीचर बना सकती है, क्लासरूम में डिस्प्ले कर सकते हैं और हमारे सभी स्टूडेंट्स जी।
जी, क्योंकि समावेशी समावेशी कक्षा है हमारी ये, तो हमने इसके अंदर कुछ चीजें उभारते हुए दिखाई हैं, तो आप उन चीजों को महसूस करके भी आप देखिए कि वो चीजें कहाँ पर स्थित हैं और कैसे उनका इस्तेमाल हो सकता है।
हम्म। हम्म। जी, सभी बच्चों के लिए लाभदायक है क्योंकि समावेशी शिक्षा में हम सभी बच्चों की बात करते हैं तो टेक्टाइल माध्यम से भी बच्चे समझ सकते हैं, जान सकते हैं। मैम बहुत बढ़िया, आप यहाँ आए और हमें बताया कि ये जो पाठ सात है Dakiye ki Kahani का, आपने पूरा बताया, कंवर सिंह जी के बारे में बताया और हमें डाकिए के बारे में पता चला, डाक क्या होते हैं, डाकघर क्या होते हैं। मैम बहुत ही रोचक थी जानकारी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैम।
नमस्कार।
और हम शुक्रिया करना चाहेंगे हमारे आज के इंटरप्रेटर अनिकेत पांड्या जी का भी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और आप सभी दर्शकों का, सभी विद्यार्थियों का भी बहुत बहुत शुक्रिया।
और इस सेशन को वाइंड अप करने से पहले हम बताना चाहेंगे NCERT text books related information. NCERT text books 2023 और 24 की सारी बुक्स आ चुकी हैं, एनसीईआरटी के सेल काउंटर्स में उपलब्ध हैं और टाइमिंग्स क्या होंगे, साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे तक उपलब्ध हैं और आप इसे ले सकते हैं सभी सेल काउंटर्स में, सभी दिन ये खुले रहेंगे। और यदि आप ऑनलाइन के माध्यम से मंगाना चाहते हैं तो आप वेबसाइट नोट कीजिए N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N पर जाकर इन बुक्स को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं और ये बुक्स आपके घर डिलीवर कर दी जाएंगी without any extra delivery charges. और यदि आप पीडीएफ वर्जन चाहते हैं तो आप उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। और कहाँ से कर सकते हैं, एनसीईआरटी दीक्षा मोबाइल ऐप और ई पाठशाला से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको वेबसाइट बता देते हैं N C E R T dot N I C dot I N पर ये आप जाकर विज़िट कर सकते हैं और तमाम सारी जानकारियाँ आपको मिल जाएंगी। तो ये तो थी जानकारी बुक से रिलेटेड और हमारा जो ये टीचिंग लर्निंग इंटरवेंशन का आज का सत्र था, हमें उम्मीद है कि बहुत ही रोचक और ज्ञानवर्धक लगा होगा आपको। तो फ़िलहाल हमें दीजिए इजाज़त, लेकिन आप बने रहिए ई विद्या चैनल पर, देखते रहिए NCERT OFFICIAL बहुत सारी ज्ञानवर्धक और रोचक जानकारियों के लिए। और हमें दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिए, नमस्कार।